बेटा, यहाँ पर थोड़ा दाख करू कि बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बपा का स्रिंगार, जितना आप प्यार से करोगे ना, बपा उतना ही सुन्दर लगेंगे थोड़ा, थोड़ा, यहाँ पर डाख हाँ, हाँ, हाँ हाँ, मया, हाँ, तुला कॉल केलता में अरे यावेशपन अपला गरी गनपदी वसना रे हाँ, तो आपने पूरे ग्रूप को मेरे घर पे लेके आना है ठीक है, फुल डांस बिंस करेगे, मज़ा आएगा आचा, मैं बपाची मुर्ति कहले आलो है, तो तुला थोड़ा बैद कॉल बैक कर दो, ठीक है, हाँ, चरद हाँ, शबत एक से एक काई मुर्थ्यात बपाच्या अंगल मुझे घर पे स्तापित करने के लिए मस्त मूर्ती दिखाऊ ना अच्छा आपको बपा की मूर्ती चाहिए बपा की कौन सी मूर्ती चाहिए यह वाली बेटा वो तो बिग चुकी है वो वाली यह तीन हजार की है अच्छा तो यह वाली यह साड़ेती न हजार की और यह बेटा यह तो छे आजार की है वाँ परे वाँ एक से बढ़ कर एक मूर्ती है अंकर मैं तो कन्फिज हो गया हूँ कौन सी लू और कौन सी नहीं सब कितने अलग-अलग है न एक जैसे होती तो इतना कन्फिजन भी नहीं होता बेटा बपा के 32 अलग-अलग रूप हैं जैसे की बाल गनेशा, भकति गनेशा, सक्टि गनेशा, दिव गनेशा, नित्य गनेशा इसी तरह के 32 रूप होते हैं बप्पा के और बप्पा के हर एक रूप की अपनी अपनी विश्यस्ता हैं होती है बटा वा अंकल हा अंकल ये मुसक इतना चोटा क्यों होता है और बप्पा इसकी सवारी कैसे करते है वा बटा इस बार आपने सही सवाल पूछा है आपको पता है मुसक वास्तों में इंसान की इच्छाओ का प्रतिक है वो क्या कहते हैं आपके अंग्रेजी में डिजायर मैं उसी डिजायर की बात कर रहा था जो कि इंसान की वस्म होना चाहिए ना कि इंसान अपनी इच्छाओ के वस्म है इसलिए तो बापा की चड़नों में मुसक का स्थान होता है वाँ अंकल बहुत बहुत मस बताया आपने आप तो बहुत कुछ चानते हो बापा के बारे में हाँ अंकल ये बेटा बापा के मुर्ति पसद आई मैं मैं आया मैं कॉल कर के आता हूँ हाँ हेलो हे मया अरे जिकड़ मी बापा के मुर्ति गहला आलो न तो एक मुस्लिम है अरे प्रोब्लम मंजे तो तेनी आपला बापा लाशूत के ला न मांग हाँ ठीक है ठीक है हाँ ठीक है चल तू फोन रख मैं आता हूँ हाँ चल मेरे पास पैसे कम है मैं थोड़ी तेरी मैं आता हूँ तो क्या हुआ पैसे कम है बाद में देजना आप बापा लेके जाएए नहीं अंकल मैं ऐसा नहीं कर सकता मैं पूरे पैसे दूँगा, तब ही भपा को ले जाओंगा ठीक है बेटा, सुनो न हलमेट तो लेके जाओ सुनो बेटा बेटा, ये शुद्ध, असुद्ध, कुछ नहीं होता भगवान ने इस धर्थी पर सिर्फ इंसान बनाया ये हिंदू, ये मुसल्मान, ये सिक्ष, हिसाई हम इंसानों ने बना डाला है बबबा की नजर में हम सिर्फ इंसान है बेटा, बबबा को कुछ फर्क नहीं पड़ता है कि उनका सिंगार कोई हिंदू कर रहा है कि कोई मुसल्मान बापा की नेजर में हम सब पराबर हैं बाकि बेटा तुम्हारी मर्जी अगर बापा को ले जाना हो तो आ जाना अंकल मुझे माफ कर देना वो आपको यहाँ नमास पढ़ते हुए देगा तो मैं शौक हो गया एक मुस्लिम बापा की मूर्थी बनाता है मैंने कभी सोचा भी नहीं था इसलिए मेरे दिमाग में बहुत गलत खैल आ गया था मुझे माफ कर देना और हाँ मैं यह बालगने चौली मूर्थी लेकि जाऊंगा और हाँ पैसे भी रखिये वो भी पूरे है अब भी पूरे पैसे आगे हैं अगर अगर बना है तो बनो सिर्फ और सिर्फ इंसान